दोस्तों आज की इस video में आपका स्वागत है। दोस्तों आज इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ whatsapp में स्टाइलिश फॉन्ट कैसे चेंज करना है, यानी whatsapp में अलग अलग तरह का फॉन्ट कैसे चेंज करना है। दोस्तों वैसे आप अपने whatsapp में एक ही तरह का फॉन्ट देख देख कर बोर हो चुके होंगे और आप चाहते हैं अपने whatsapp में फॉन्ट चेंज करना, तो ये video आपके लिए है, क्योंकि इस video में मैं आपको ऐसा तरीका बताने वाला हूँ जिससे आप whatsapp में अलग अलग तरह का फॉन्ट चेंज कर पाएंगे। तो whatsapp में फॉन्ट कैसे चेंज करना है ये जानने के लिए इस video को अंत तक ध्यान से देखिए। तो चलिए आज की इस video को स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों whatsapp में नॉर्मल फ़ॉन्ट से स्टाइलिश फ़ॉन्ट चेंज करने के लिए सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना होगा। एप्लीकेशन डाउनलोड करने के लिए प्ले स्टोर ओपन करना है, सर्च बॉक्स में क्लिक करना है और यहाँ पे आपको टैप करना है जेड फ़ॉन्ट थ्री और इसके बाद यहाँ पे ये एप्लीकेशन आ जाएगा। और इसके बाद यहाँ से आपको इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद नीचे में आपको दो ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको एग्री वाले ऑप्शन में क्लिक करना है और इसके बाद ग्रांट के ऑप्शन में क्लिक करना है। और इसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन इनेबल करना होगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे होंगे allow apps from this source, तो इसे इनेबल कर देना है और इसके बाद बैक आ जाना है। और इसके बाद यहाँ पे आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा, तो आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करके आना है और यहाँ पे आपको कलर, इमोजी, स्टाइलिश का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको स्टाइलिश वाले ऑप्शन में आ जाना है और स्टाइलिश के बगल में आप देख रहे होंगे सी ऑल का ऑप्शन, तो आपको सी ऑल के ऑप्शन में क्लिक करना है और यहाँ पे आपको ऐड देखने को मिल सकता है, तो यहाँ पे आपको ऐड को कट कर देना है। और इसके बाद यहाँ पे आपको बहुत सारा फॉन्ट मिल जाएगा, तो यहाँ पे आपको जो फॉन्ट पसंद आता है वो यहाँ पे आपको चूज करना है। चूज करने के बाद उस, उस फॉन्ट में आपको क्लिक करना है, यानी कि सिलेक्ट करना है फॉन्ट को। जब आप फॉन्ट में क्लिक करेंगे तो नीचे में डाउनलोड का ऑप्शन आएगा, तो आपको डाउनलोड के ऑप्शन में क्लिक करना है और इसे डाउनलोड होने देना है। और डाउनलोड होने के बाद ऑटोमेटिक नीचे में अप्लाई का ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको अप्लाई के ऑप्शन में क्लिक करना है। और इसके बाद यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको बीच वाले ऑप्शन में क्लिक करना है सपोर्ट डाई करेक्टर बेस्ड में। और इसके बाद यहाँ पे हो सकता है कि ऐड देखने को मिल सके, तो यहाँ पे आपको ऐड को कट कर देना है, यानी स्किप कर देना है। और इसके बाद यहाँ पे जो इंस्टॉल का ऑप्शन है, तो इंस्टॉल के ऑप्शन में आपको क्लिक करना है और यहाँ पे इंस्टॉल होने देना है। और फिर से आपको इंस्टॉल वाले ऑप्शन में क्लिक करना है और यहाँ पे जो इंस्टॉल हो रहा है इसे इंस्टॉल होने देना है। और इसके बाद यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद अपने मोबाइल के सेटिंग को ओपन करना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद नीचे की तरफ स्क्रॉल करके आना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन ढूंढना है एडिशनल सेटिंग, और इसके बाद इस ऑप्शन में क्लिक करना है। और इसके बाद यहाँ पे लैंग्वेज, लैंग्वेज एंड रीजन के ऑप्शन में क्लिक करना है। अगर आपको यहाँ पे एडिशनल के अंदर लैंग्वेज एंड रीजन का ऑप्शन नहीं मिलता है तो आपको यहाँ पे सर्च में जाना है और सर्च में आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको टाइप करना है लैंग्वेज एंड रीजन और इसके बाद यहाँ पे ये ऑप्शन आ जाएगा। तो इस ऑप्शन में आपको क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पे जो आप देख रहे होंगे रीजन का ऑप्शन, तो आपको रीजन का ऑप्शन में क्लिक करना है और यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट हुआ तो यहाँ पे आपको म्यांमार सेलेक्ट करना है। और इसके बाद नीचे में आपको दो ऑप्शन मिल जाएगा। जब आप म्यांमार सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिल जाएगा, जो कि आप अभी देख रहे होंगे कि मैंने म्यांमार सेलेक्ट किया तो यहाँ पे नीचे में दो ऑप्शन आ गया ऑटोमेटिक। तो आप नीचे में देख रहे होंगे एक ऑप्शन सपोर्ट डाई करेक्टर, जब आप इसे इनेबल करेंगे तो यहाँ पे जो है वो जादू सा हो जाएगा, यानी कि ऑटोमेटिक फॉन्ट चेंज हो जाएगा सारा मोबाइल का और उसके साथ साथ whatsapp का फॉन्ट भी चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं सपोर्ट डाई करेक्टर को इनेबल करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जब मैंने इसे इनेबल किया तो यहाँ पे जो फॉन्ट है वो चेंज हो गया। तो मैं यहाँ पे whatsapp को ओपन करके आपको दिखाता हूँ कि whatsapp में जो है फॉन्ट चेंज हुआ है या नहीं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि whatsapp में जो फॉन्ट है वो चेंज हो गया है। तो दोस्तों आपको भी इसी तरह से फ़ॉन्ट चेंज करना है। तो दोस्तों अगर आप अभी तक video को देख रहे होंगे तो उम्मीद है कि आप whatsapp का फ़ॉन्ट चेंज करना सीख गए होंगे। तो दोस्तों आज की इस video में इतना ही। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको video अच्छा लगा हो तो video को कर देना Like. अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को कर लेना सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट video में किसी और video के साथ, तब तक के लिए मचाते रहिए। जय हिंद, जय भारत।